joshimath उत्तराखंड में जो त्रासदी देखने को मिल रही है और आप लोग देख रहे हैं कि घरों में दरारें पड़ चुकी हैं, इमारतों में दरारें आ गई हैं, सड़कों पर आप देखेंगे कि गड्ढे देखने को मिल रहे हैं, दरारें देखने को मिल रही हैं। ये सब देखकर एक कहावत याद आती है, आप लोगों ने सुनी होगी कि बरसात होने के बाद, भीगने के बाद छाता खरीदना, यानी कि हमारे कई पर्यावरण जो वैज्ञानिक कह लीजिए, कार्यकर्ता कह लीजिए, वो इसकी तरफ आप देखिए ध्यान आकर्षित करते रहे सरकारों का, हमारों, हम लोगों का, कि प्रकृति पर्यावरण के साथ छेड़छाड़ मत करिएगा। लेकिन हम लोग उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं और जब तक कोई बड़ी दुर्घटना नहीं हो जाती है हमारा ध्यान जाता भी नहीं है, हमारी सरकारों का ध्यान उस तरफ जाता भी नहीं है। फिर बाद में हम लोग ऐलान कर देते हैं, मुआवजा देते हैं, हम लोग उन्हें एक जगह से दूसरी जगह स्थापित करने की बात करने लगते हैं और का, काफ़ी इस पर राजनीति भी होने लगती है। और आप सोचिए कि जहां जिन लोगों ने अपने घर बनाए हैं, रह रहे हैं, जिनका जन्म हुआ है वहाँ, उनका आप देखिए कि वहाँ पशु हैं, आप देख रहे हैं उनके बच्चे वहाँ रह रहे हैं, स्कूल है उनके लिए, और आप देखिए उन्हें घर छोड़ना कितना मुश्किल हो रहा होगा। तो चलिए जोशीमठ के बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। ये घटना उत्तराखंड की है। कहाँ की है? उत्तराखंड की। और आप सभी जानते हैं कि उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। देहरादून इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे उत्तराखंड को कब राज्य बनाया गया था? इसे बनाया गया था 9 नवंबर सन 2000 में। देहरादून इसकी राजधानी, इसकी सीमा चाइना और नेपाल से लगती है, राज्यों में हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है। यहाँ विधानसभा में 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें हैं। तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर में आपका उत्तराखंड फैला हुआ है। और जोशीमठ उत्तराखंड उत्तराखंड के चमोली जिले में ऋषिकेश बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित एक पहाड़ी शहर है। और आप देखते हैं कि पहाड़ी शहर है, लेकिन आप देखें कि इसकी भूमि बड़ी नरम है, इसलिए धसाव देखने को मिल रहा है। राज्य के अन्य महत्वपूर्ण धार्मिक और पर्यटन स्थलों के अलावा यह शहर बद्रीनाथ, ओली, फूलों की घाटी और हेमकुंड साहिब की यात्रा करने वाले पर्यटकों के लिए रात्रि विश्राम स्थल के रूप में भी जाना जाता है। जो लोग इन तीर्थ स्थलों पर गए होंगे उन्होंने इसे देखा भी होगा। जोशीमठ जो सेना की सबसे महत्वपूर्ण छावनियों में से एक है और भारतीय सशक्त बलों के लिए अत्यधिक सामरिक महत्व रखता है। महत्व इसलिए रखता है क्योंकि आप देखते हैं कि पड़ोसी चाइना यहीं लगा हुआ है।
और आप देखेंगे शहर उच्च जोखिम वाला भूकंपीय क्षेत्र पांच में आता है। भूकंप कहने का मतलब होता है कि भूमि का कांपना, इसे आप लोग जियोग्राफी में, भूगोल में पढ़ते होंगे। के माध्यम से धौली गंगा और अलकनंदा नदियों के संगम विष्णु प्रयाग से एक उच्च ढाल के साथ बहती हुई धारा आती है। यह आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मुख्य मठों में से एक है। अन्य मठ उत्तराखंड के बद्रीनाथ में, जोशीमठ उड़ीसा के पुरी और कर्नाटक के सिंगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यह आप लोग देख रहे हैं जोशीमठ। तो जोशीमठ की समस्याओं के कारण अगर देखें तो सबसे पहले आप देखें दीवारों इमारतों में दरार पड़ने की घटना पहली बार 2021 में दर्ज की गई थी। और इससे पहले 2021 से पहले भी आप देखिए कई लोग चिताते रहे हैं कि इस तरह की यहाँ आप देखिए अवैध निर्माण मत करिए, पृथ्वी से यहाँ की आप देखिए जो हिमालय है, जो भूमि है, इससे छेड़छाड़ मत करिएगा, लेकिन हम लोग ध्यान नहीं दिए। जबकि उत्तराखंड के चमोली जिले में भूस्खलन और बाढ़ की घटनाएं निरंतर रूप से देखी जा रही थी। रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड सरकार के विशेषज्ञ पैनल ने 2022 में पाया कि जोशीमठ के कई हिस्सों में मानव निर्मित और प्राकृतिक कारणों के कारण इस प्रकार की समस्या उत्पन्न हो रही है। और यह पाया गया कि व्यवहारिक रूप से शहर के सभी जिलों में संरचनात्मक खामियां हैं और अंतर्निहित सामग्री के नुकसान या गतिविधियों के परिणाम स्वरूप पृथ्वी की सतह की धीरे-धीरे या अचानक धंसने या विलय हो जाने जैसे परिणाम देखने को मिलने की, मिलते रहने की संभावना है। तब भी हम लोग नहीं जागे, हमारी सरकारें नहीं जागी। इसमें अगर कारण आप लोग देखें तो एक प्राचीन भूस्खलन स्थल जहां 1976 की मिश्रा समिति की रिपोर्ट के अनुसार जोशीमठ मुख्य चट्टान पर नहीं बल्कि रेत और पत्थर के जमाव पर स्थित है। अगर चट्टान पे आप देखते हैं कि कोई गांव बसता है, कोई बस्ती बसती है, तो आप देखते हैं कि उसके गिरने के कम ही चांस रहते हैं। लेकिन आप देखते हैं कि रेत पर और पत, रेत पर आप लोग घर बनाएंगे आप लोग, तो आप देखेंगे जल्दी नीचे धंसने की या आप देखें दरारें पड़ने की संभावना बढ़ जाती है। यह एक प्राचीन भूस्खलन क्षेत्र पर स्थित है और रिपोर्ट में कहा गया कि अलकनंदा और धौली गंगा की नदी धाराएं धाराओं द्वारा कटाव भी भूस्खलन के कारकों के अंतर्गत आते हैं। समिति ने भारी निर्माण कार्य, ब्लास्टिंग और सड़क की मरम्मत के लिए बोल्डर हटाने और अन्य निर्माण पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की थी, लेकिन इस सिफारिश को हम लोगों ने अनदेखा किया। हम लोग कहने का मतलब है यहाँ की सरकारों ने, ठीक है। भौगोलिक स्थिति की बात करें तो क्षेत्र में बिखरी हुई चट्टानें, पुराने भूस्खलन के मलबे जिनमें बा उडलर, नीच चट्टानें और ढीली मृदा शामिल है, से ढकी हुई है और जिनकी धारण क्षमता न्यून है। ये नीच चट्टानें अत्यधिक अपक्षयित प्रकृति की होती हैं और विशेष रूप से मानसून के दौरान पानी से संतृप्त होने पर इनके रंध्रों पर उच्च दाब बन जाता है और फलस्वरूप इनकी संयोजी मूल्य कम हो जाता है। निर्माण गतिविधियां, तो निर्माण कार्य में वृद्धि, पनबिजली परियोजनाओं और राष्ट्रीय राजमार्गों के चौड़ीकरण ने पिछले कुछ दशकों में ढलानों के को अत्यधिक अस्थिर बना दिया है।
और भूक्षरण, विष्णु प्रयाग से बहने वाली धाराओं और प्राकृतिक धाराओं के साथ हो रही, हो रहा चट्टानी फिसलन शहर में भूस्खलन के अन्य कारण प्रमुख है। हो सकता है कि आपकी मुख्य परीक्षा में लिखने के लिए क्वेश्चन पूछे जाए, तो एक कारण आप लोग याद रखिएगा कि इन कारणों के कारण आप देखेंगे इस तरह की जमीन फटने की, दरारों पड़ने की बातें हो रही हैं। इसके प्रभाव क्या पड़ेंगे ये भी देख लीजिए। कम से कम छियासठ परिवारों ने शहर छोड़ दिया है, जबकि पाँच सौ इकसठ घरों में दरारें आनी शुरू हो गई है। एक सरकारी अधिकारी ने कहा है कि अब तक तीन हजार से अधिक लोग प्रभावित हुए हैं और ये संख्या बढ़ती जाएगी आगे देखते हुए। जोशीमठ को बचाने के लिए क्या उपाय हो सकते हैं ये भी आप लोग देख लीजिएगा। विशेषज्ञ क्षेत्र विशेषज्ञ क्षेत्र में विकास और पनबिजली परियोजनाओं को पूरी तरह से बंद करने की सलाह देते हैं, लेकिन हम लोग क्या कहते हैं कि अगर इस तरह की पनबिजली परियोजनाएँ विकास काम नहीं होगा तो वो पीछे छूट जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ हमें वहां रह रहे लोगों के बारे में सोचना होगा, पर्यावरण के बारे में सोचना होगा। लेकिन निवासियों को तत्काल सुरक्षित स्थान पर स्थानांतरित किए जाने की आवश्यकता है और बदलते भौगोलिक कारकों को समायोजित करने के लिए शहर की योजना फिर से बनाई जानी चाहिए। ड्रेनेज योजना सबसे बड़े कारकों में से एक है जिनका अध्ययन पुनर्विकास करने की आवश्यकता है और शहर खराब जल निकासी और सीवर प्रबंधन से ग्रस्त है, चूंकि अधिकांश शहर अवशिष्ट मृदा को दूषित कर रहा है और जिससे मृदा की संरचना कमजोर हो जाती है। और राज्य सरकार ने सिंचाई विभाग को इस मुद्दे पर गौर करने और जल निकासी व्यवस्था के लिए एक नई योजना बनाने को भी कहा है। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि जो दरारें हैं ना, इनसे गंदा पानी बाहर आ रहा है, पानी बाहर निकल रहा है। और विशेषज्ञों ने मृदा की क्षमताओं को बनाए रखने के लिए विशेष रूप से संवेदनशील क्षेत्रों में पुनर्रोपण का भी सुझाव दिया है। और जोशीमठ को बचाने के लिए सीमा सड़क सड़क संगठन बीआरओ जैसे सैन्य संगठनों की सहायता से सरकार और नागरिक निकायों द्वारा एक समन्वित प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। जो सीमावर्ती इलाके हैं ना, यहाँ आप देखें सड़क डालने का काम करता है बीआरओ, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं। और ये आप देखेंगे कि आपका सात मई 1960 में इसकी स्थापना हुई थी और भारत और मित्र राष्ट्रों के सशक्त बलों की बुनियादी ढांचा प्रदान करना इसका उद्देश्य था, ठीक है। और हालांकि लोगों को स्थानीय घटनाओं के बारे में चेतावनी देने के लिए राज्य में पहले से ही मौसम पूर्वानुमान तकनीक मौजूद है, किंतु इसके कवरेज में सुधार की आवश्यकता है। उत्तराखंड में मौसम मौसम की भविष्यवाणी उपग्रहों और डॉपलर वेदर रडार जैसे ऐसे उपकरण जो वर्षा का पता लगाने और उसके स्थान और तीव्रता को निर्धारित करने के लिए विद्युत चुम्बकीय ऊर्जा का उपयोग करते हैं के माध्यम से की जाती है। और राज्य सरकार को वैज्ञानिक अध्ययनों को भी अधिक गंभीरता से लेने की आवश्यकता है जो वर्तमान संकट के कारणों की स्पष्ट रूप से व्याख्या करते हैं, तभी राज्य अपने विकास बाधाओं को खत्म कर पाएगा। ये भूमि अवतलन और भूस्खलन, ये क्या होता है, इन्हें भी दो शब्द काफी चर्चा में रहते हैं, तो इन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। और भूमि अवतलन या अधोगमन पृथ्वी की सतह का धीरे धीरे धंसना या अचानक धंसना होता है। और अवतलन भूमिगत सामग्री के संचलन के कारण जमीन का धंसना, पानी, तेल, प्राकृतिक गैस या खनिज संसाधनों को पंपिंग, फ्रैकिंग या खनन गतिविधियों द्वारा जमीन से बाहर निकालने के कारण होता है। भूकंप, मृदा संघनन, हिमनदों के समस्थानिक समायोजन, अपरदन, सिंक हॉल या विलयन रंध्र के गठन और वायु द्वारा निक्षेपित मृदा में जल का मिलना एक प्राकृतिक प्रक्रिया जिसे लोएस के रूप में भी आप लोग जानते हैं, जैसे प्राकृतिक घटनाओं के कारण भी अवतलन हो सकता है। अधोगमन बहुत बड़े क्षेत्र जैसे पूरे राज्य या प्रांत या फिर बहुत छोटे क्षेत्रों जैसे कि आंगन के कोने में हो सकता है आप लोगों को। फिर भूसल भूस्खलन अगर आप लोग देखें तो भूस्खलन को पृथ्वी के ढलान के नीचे की ओर व्यापक रूप से मृदा, चट्टान और मलबे के संचलन के रूप में परिभाषित किया जाता है। और भूस्खलन बेहद क्षरण का एक प्रकार है जो गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव के तहत मृदा और चट्टानों के नीचे की ओर गति को दर्शाता है। भूस्खलन शब्द में ढलान की गति के पांच तरीके शामिल हैं: गिरना, लुढ़कना, खिसकना, प्रसार होना या प्रवाह प्रवाहित होना। ठीक है, जैसे आप देखिए कि भूमि का नीचे धस खिसक रही है या प्रसार हो रहा है, गिर रही है, लुढ़क रही है, तो यही भूस्खलन कह देते हैं। ठीक है, और भू अवतलन क्या कहते हैं कि जो सतह है ना पृथ्वी की, वो धीरे धीरे धंस जाए या अचानक धंस जाए, उसी को आप लोग अवतलन, भूमि अवतलन कह देते हैं। तो यही कहानी है जोशीमठ के बारे में, और इसके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखिएगा आप लोग, क्योंकि आप देखें काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, इसलिए क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। और वैसे भी मुझे लगता है कि आप लोगों को जानकारी तो होना चाहिए, जहां इस तरह की बड़ी आपदा संकट बनाई खड़ी हुई है, लोगों को परेशान देख देख होना देख रहे हैं आप लोग।